हलो रुवान, वेलकम टू कोचिफाई, आज की सेशन में हम लोग कम्पूटर नेटवर्क और टोपलोग जिसके टॉप 20 इंपोर्टन कोशन्स को डिसेस करने वाले जो कि आपके आने वाले एक्जामिनेशन, आईबीपेस, आरबीपियो और कलर के मेंस एक्जामिनेशन के लिए काफ़ जीदा जूसल रहने वाला है यह हमारे कम्पूटर एवन इसके सीरीज का पार्ट फाइव है इसके पहले कि अगर अपने सेशन्स नहीं देखे होंगे आपके कुछी दिनों में इसका आरग भी मेंस का एक्जामिनेशन है आपको पता है वापे 40 कोशन जो आपको 20 मार्क्स के लिए पूछ रहा थे उसके को ध्यान में रखते हो है हमने यह सीरीज शुरू किये और इस कोशन का करेट टैंसर दिया है उन टॉप 10 स्टोंस के नाम है श्रीरादे, अर्चिना कुमारी, सौविक, चौधरी, राकेश सिंग, अरपिद गुपता, सुर्भी सिंग, सूनाली, केसरवानी, हितेश, धारविया, दिलिप, देवाड़ा, एंद दिवया कोदम और अगर आप भी चाहते हूं कि आपका नाम है, तो क्या करना पड़ेगा आपको इस सेशन के end में जो भी आपको क्वेशन में जाके बताएगा और आपको ये बात धहन में जाकनों का, आपको ये बात धहन में जाकनों का, आपको ये सारी चीज़े में एक बार रिकाल करा देता हूं इंट्रदक्शन अफ कंप्पूटर हमने पढ़ लिया सबसे फायल है, मेमरी पढ़ लिया, कंप्पूटर हाडवेर पढ़ लिया, OS software and programming language लिया हमने पढ़ लिया, अभी हम लोग आज के सेशन में कंप्पूटर नेट्वर्क और टोपोलोजिस को पढ़ने वाले और जो बाग की रिमिनिंग सेशन से मैं जल्ली जल्दी प्रोवाइड करना दूंग, आप चिंता मत करिएगा, ठीक है, एक चीज़ और मैं आपको में आपको मेंशन करना देता हूं, कि हमारा जो एप्लिकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा, स्टेडी मोटर लिग में जाके आप इबूक में जाके इसको आप इसमें से रीट कर सकते हैं, हमारे सिर्फ एबुक जो है हमारे एप्लिकेशन के उपर अवेलेबल है, आप इसको सिर्फ 15 रुपिस में पॉचिस कर सकते हैं, इसको काफी जदा useful है, इसमें हमने दोनों भी सेशन, जो हमने 1st और 2nd सेशन, दोनों भी combine करके सिर्फ काफी nominal amount में इसको आपको provide कर रहा है, इसको आप जाके ले सकते हैं, इसके साथ मैं बता दू कि जो हमारे RRBPO Mains का 2019 का है, 2021 में जो questions पूचे गये थे, इसी जी सेशन का पहले के नहीं देखे होंगे, तो आप एक बार वीडियो को post करेगा, जितने भी सेशन मिस की होंगे, तो आप इसको जाके देखेगा, क्योंकि मैं आपको ये चीज़ बता दू कि काफी important session मैंने इसके लिए लिया है, और काफी फायदा होंगा इस साल भी आपको, आप सारे session जाके देखेगा guys, अभी हम लोग हमारे session को शुरू करते हैं, और देखते हैं हमारा सबसे पहला question, पहला question क्या है, देखे मैं आपको एक चीज़ बता दू, IBPS question को इस तरीके से set करता है, और मैं ये भी चीज़ बात आना चाहता हूँ कि काफी सारे serious aspirants होंगे, उन लोगो 20 marks is not a joke, 20 marks आपको selection दिला सकता है, और फिर आपको race से बाहर कर सकता है, ये बात ध्यान में रखनोंगे, जितना सारे बाकी subjects को लेके serious होते हैं, उतना ही आप computer awareness को लेके serious रहीगा, क्योंकि काफी day-to-day life से questions आपको पूछे जाता है, वह ही मैरा target रहता है कि मैं आपको इस त the transmission to the longer distance, अब ये आपको question द्हान से समझ जाए, question क्या करें, ऐसा कौन सा electronic device है, जो retransmit करता है, जो transmitted signal से उसको फिर से transmit करता है, जो उसके पास signal आते है, जितने भी signal उसके पास आते है, उसको फिर से retransmit करता है, और उसके करन क्या होते है, उसकी transmission की range बढ़ जाती है, लांग आपके घर में मान लो कुछ इस तरीके से structure है, यह आपने यहापे wifi लगा दिया, इस corner में, और यहापे हमारा end room, आपने काफी कबार देखा होगे कि due to wall penetration, आपके घर में, वाल्स के कारण क्या होता है, कि signals को reach होने के लिए काफी हमें, काफी हमें दिक्कत गिलती है, फिर से retransmit करता है, आपको complete overall area में longer distance तरक उसकी connectivity मिल सके, और इसको हम लोग क्या कहते है, रिपीटर, option A, इस question का, के return सरा आजाएगा, ठीक है, मैं आपको आशा करता हो कि आपको question समझ में आगा, अब हम लोग बढ़ते हैं, हमारे next question को, जो कि हमारा question number 2, question number 2 हमारे क्या बत रहता है, उसको हम लोग कहते है, co-axial cable, that means, सिर्फ एक single, इसमें cable रहता है, या पर ground का, उसका outer covering रहता है, इस तरीके से आपने cable देखा होगा कि पुराने समय में रहता है, हाला कि आचकल fiber optics का generation है, तो फिर भी आपके घर में आगर आपका बस distributed, satellite connection है, ठीक है, आपके जो, उपसे जो black color का cable आता है, उसी को हम लोग कहते है, co-axial cable, antenna नहीं है, DSL connection ही, ISP नहीं है, copper wire तो बिल्कुल नहीं है, तो ध्यान में रखनों का option A is question का correct answer आजाएगा, ठीक, अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे next question क्यों, क्योंकि question number 3, यह ऐसा question mainly काफी कबार पुछा थे, इसलि तो उसका size है 128, IPV4 का है, 32 bit और IPV6 का है 128 bit, यह दोनों चीज़ ध्यान में रखेगा, जो जो चीज़ मैं mention करता हूँ, वो आप सारी चीज़े ध्यान में रखा करीगा, ठीक, इसका numeric.decimal notation किस तरह के से आला कि यह काफी detail में हो जाएगा, तो आपको फिर भी एक बार note करके रखेगा, और यहाँ पर DHCP और manual configuration इसमें employed किया जाता है, और इस case में IPV6 में auto configuration में mode में यह run होता है, तो ध्यान में रखना होगा, option D, इस question का correct answer रजागा, okay, IPV6 का जो address कितना है, वो है हमारा 128, और IPV4 पूचा गया, तो 32, दोनों ध्यान में रखेगा, दोनों में से question पू to carry the data in a computer network, question को ध्यान से पढ़ेगा, देखे, इसमें क्या पूचा गया है, इसा कॉंसर transmission medium है, जिसमें हमारा reflection of light के जो principle है, उसका medium use होके, हमारा जो data है, उसको transmit होता है, तो वो जो हमारा core किस्ते के बना रहता है, mainly glass या फिर plastic से बना रहता है, तो उसको हमारे पास option में कहक पर two-state pair है, optical fiber है, coaxial है, steplein है, या फिर copper wire है, तो दीखे, copper wire तो यहापर आये गए नहीं, optical fiber इस कुशन का current sensor आजागा, दीखे, आपने कुछ इस तरीके से आपके घर में डेकोरेट ही हो, वेस देखा होंगा, ठीके, इस तरीके से इसमें आपके जो threads निकाल का आए होंग यह एक तो glass कर रहता है, फिर plastic कर रहता है, और यह हमारा B तक का latest जो advanced technology है, जिससे हम लोग internet को, जो geofiber आ रहा है, या फिर Airtel Extreme का fiber connections हा रहे है, तो fiber connection में यही तरीके से जो light transmit करके, जो reflection होता है, उसके through ही हमारा data transmit होता है, काफी high speed data है, इसमें transmit होता है, काफी efficient way है हमारे communicate क अगर आपके कह़र में Wi-Fi router होंगा, तो इस सबसे पहले जो connection आता है हमारे पास में, तो यही आता है fiber optics का, so that इसमें lossless हमें, काफी high bandwidth में, हमें speedily इसका data transfer मिल सके, तो आपको यह ध्यान में रखना होगा, option B, इस question का carry transfer आजएगा, optical fiber में हमारे light का, reflection of light का जो concept है, उसको utilize कर के हम लोग data transfer करते हैं, ठीक है, next question क्या जाएगा, हमारे पास में question number 5, a dash is a device that connects a dissimilar networks, मैं आपको एक चीज़ बताना देना चाहत होगा, हमने काफी एच्छी तरीके से content आपको अभी तक के computer awareness के provide करा करा है, वो अगर आप सारे sessions जाके देख लोगे, मैं आपको आशूर करता और हर एक session में आप जाके देख सकते हैं हमारे, कि student ने काफी अची तरीके से हमें review भी प्रोइड किया, कि questions उन्हें as it is देखने को भी मिले है, ठीक है, तो हमें question क्या है, बता रहा है, a dash is a device that connects dissimilar network, ऐसा कौन सा device है, जो dissimilar network, दो different different webinar networks को connect करता है, तो वो होता है हमारा gateway, देहन में रखी का option A, इस question का carry tensor आजाएगा, अब आपको यह पता होना चीए कि repeater क्या होता है, repeater मेना अलड़ी बता दिया कि amplify करता है signal को, ठीक है, transmit करने के लिए, amplify करता है, longer distance के लिए, ठीक है, router क्या है, यह हमारा device that works like a bridge that can handle a different protocol, is known as router, it is used to separate different segment in a network to improve performance and reliability, आपके देखा होगा, यह उस type का concept है, switch का है, switch is a device that is used to segment network into different subnetwork called subnet, अब यह question ऐसा पूछा जा सकता है, कि जैसे भी मैंने आपको gateway पूछ लिया, तो यह बागे की point भी पूछा गया, what is switch, एक ऐसा device, ऐसा पूछे सकते, dash is a device that it is used to connect, that is used to segment network into different subnetwork, एक device को network को different subnetworks में divide करने के लि switch इस तरिके से धान में रखना होगा, ठीक है, और इस question का carry answer दा option A, अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे next question को, जो कि हमारा question number 6, dash is a device such as PC, printer और another server which requests services or resources for our server, मान लो एक server है आपका, ठीक है, इससे आपके पास जो computer है, इससे आप data माग रहे हो, request कर रहे हो, ठीक है, तो यह क्या ह है हमारा, हम क्या होगे, ठीक है, dash is a device, एक ऐसा कौन सा device है, जो कि इससे data transmit करता है, इससे services का demand करता है, तो हम तो client हुए, ठीक है, तो यह आपको ध्यान में रखना होगा, option C is question का carry answer, अगर अब यूजर भी रहता था, तो भी हैपे correct answer आपको mark करना रहता था, ठीक है, option C is question क का carry answer आजाएगा, अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे next question क्यों, जो कि हमारा question number 7, dash are used to provide an internet connection, connects the devices to a local network, इसमें से कौन सा cable हम लोग use करते है, so that हमें internet connection मिल सके, उसको हम लोग कहते है, Ethernet cable, आपने देखा होगा, जो blue color का है, आपी Ethernet cable रहता है, कुछ इस तरीके से इसको shape रहता आपको local network पे हमें मदद करता है, next question हो जाएगा, हमारा question number 8, dash allows you to create a secure connection to another network over an internet, ये थोड़ा latest trending question है, ऐसा पूछा जा सकता है, इसमें क्या पूछा, बोल रहा है, कि कौन से इसमें से service है, जो हमें secure connection another network के साथ बनाने के लिए मदद करता है, internet के उपर, तो आपने काफी बार स बना सकते हैं, internet के साथ में, इसमें कोई भी hacker interfere नहीं करता है, आपका एक private secure interconnection रहता है, आपके internet के साथ में, इससे आपको, आपकी location का identity और बाकि सारी चीज़े hide करके रख सकता है, तो आपके ध्यान में रखना होगा, option B, इस question का correct answer आजाएगा, जिसको हम लोग कहते है, virtual private network अब गार अपसको full form भी पूचा गया है, तो है पर मैंने mention किया, mention नहीं किया, अब ध्यान में रहता है, virtual private network इसका full form आ जाएगा, ठीक है, then we have a next question, which is question 19, dash is the most important powerful computer in a typical network, इसमें से कौन सा computer है, सबसे powerful रहता है, network में हमारे, तो या तो वह desktop है, network client है, network server है, station है, तो ध्यान में लगता है, examination में, तो ध्यान में रखना होगा, guys, ठीक है, then we have a next question, which is question number 10, ये मैंने खुद question आपके लिए बनाया, क्योंकि मैंने जिस तरीके से IPPS का जो review किया था, previously, उसमें ये question latest जमाने के आपको कुछी जाता है, जो डेटिवे लाइफ से updated है, उनको ये काफी इस तरीके से questions आपको देखने को मिलता है, ठीक है, question क्या हमने framework कि which of the falling is the latest version of Bluetooth, ठीक है आपको ये सारी चीज़े से पता हो नहीं चाहिए, Android का अभी कौन सा latest version चल रहा है, इसके previous जो Android के versions के names है, वो भी आपको धहन मेरे कि गार आपको ये भी session चाहिए होंगा, चोटे से चोटे काफी बेसिक से sessions है, बट मैं आपको बता तो जो भी मैं आपको बताता हूँ, एक से दो questions भाहा से आपको definitely देखने को मिल सकते है, इसे हैप मैंने आपको कल utility का एक session बता था, वो भी आपको जद्दी से try करूंगा कि provide करे, और अगर आप आप आचाहते हो कि Android के names का जो एक चोटा हो गया, अभी latest में जो currently चल रहा है, वो है हमारा 5.2, तहन में रेकनों का 5.2 GHz का latest हमारा version है Bluetooth का, ठीक है, यह आपको देखा होगा, कभी भी आप wireless earphones देखते हो, कभी भी आप wireless earphones खरीदते हो, तो आप यह जरूरू चेक करिए कि इसके जो Bluetooth version है, वो कौन सा supported है, जितना higher versions रहेगा, ठीक है, जितना latest version है, उसका bandwidth और latency जो हो, उसका काम रहेगा, आपने काफी का बार देखा होगा, advertisement में latency क्या रहता है, गैस, गेमिंग में सबसे पहले तो इसका काफी ज़दा use होता है, क्योंकि अगर आप यहापर कोई क्लिक कर रहे हो, सेल्फोन पे, और आप यह Bluetooth earphones पहन के हो, ठीक है, correct, अगर आप Bluetooth earphones पहन के हो, तो जितना उसको time आपके तरफ, देखे, अगर आपने यहापर कोई भी अगर button प्रेस कर दी, ठीक है, उसका response आपको time सुनने के लिए कितना time लगता है, उसको हम लोग कहते है, latency, latency जितना low हो, उतना ही हमें benefit हो रहता है, so that हम लोग accurate sound सुन सके, क्योंकि यह wireless Bluetooth का इस्टेमाल करता है, ठीक है, तो यह आपको ध्यान में रखना होगा, कभी का बार आपने देखा होगी, कि lips, lipsync का issue हो जाता है, that means, dialogue बाद में बोलते है, ठीक है, dialogue पहले ही बोलना हो जाता है, वीडियो में दिखता है, और हमें सुन पहले होगी, मिलती है, तो आप यह बात धहन में रखना है, जब भी आप wireless earphones खरीदते हो, cellphones खरीदते हो, यह Bluetooth वर्जन उसमें कौन सा है, क्या का services आपको provide करते है, यह कुछ day to day life आपको पता होनी चाहिए, तो आपको यहापर जो वर्जन से उसके years मैंने mention करकर करके, काफ आपने जो बाकी के सारे जो sessions है, जैसे कि हमने computer awareness का हमारा marathon है, वो आपने देख लिया हो, उसमें हमने ring topology क्या होता है, bus topology क्या होता है, star, tree, topologies मैंने अल्यड़ी पढ़ा के रखे, फिर भी मैंने आपको यह एक दो question है, पे consider कर लेगा, वो आपको जाके देखना आगा है, ऐसा नहीं बोलना है कि examination में हमने cover करा नहीं, आप मैं जो repetitive question से ज्यादा cover नहीं करा रहा हो, आप पूरे previous session में जाके देख सकते हो, ठीक है, in which network topology failure in the central hub, एक अगर हमारा central hub है, उसमें अगर failure हो जाता है, तो पूरा जो network है, वो हमारा fail हो सकता है, ठीक है, that means question में ऐसा ही अगर यही fail हो जाता है, तो we cannot connect communicate, अगर हमारा यह A client है, and it has to connect, B, then how will he communicate without any central hub, तो यह बात ध्यान में रेखनों का, यह सा होता है, start topology में, option C is question का correct answer रहा जागा, ठीक है, then we will have a next question, which is question number 12, question काफी ध्यान से देखेगा, यह important है, जो जो important करके रहा है, उसको और ध्यान से दे कौन सा यह entity है, उसका function रहता है, to assign IP addresses to various devices and the host, काफी important है, यह इसका function रहता है, DHCP, और इसका question देखेगा, इस question तो यह बताई दिया था, बट इसमें क्या पूछा गया था हमारे previous examination में, कि DHCP का full form क्या होता है, तो full form तो आप बिल्कुल भी मिसमत करीगा, जो abbreviations रहते है, वो काफी कबार examination है, पूछ रहते है, इसका full form का है, dynamic host configuration protocol, ध्यान से देखेगा, dynamic host configuration protocol, dynamic host configuration protocol, DHCP का है, और इसका काम क्या रहता है, to assign IP addresses to the various devices and the host, यह द्यान में रहते होगा, आप इस option को ना देखते हुए, आप सिर्फ एंसर ध्यान में रहते हैं, और मैंने उस statement बताए, उसका तो अब समझने की कोशिश करेगा, क्योंकि यहाँ पर, देखे, question तो ऐसा है, कैसा answer नहीं आएगा, बट यह question का concept सेम रहेगा, और आप एंसर भी सेम रहेगा, बट आपको interpret करते आना चाहिए, देखे, होता क्या है, मैंसे examination में, interpretation is the only thing, एगर आपको interpret करना आ गया, क्या क्य भला ही हो, आप अपने interpret नहीं कर लिया, अगर आपको answer भी आता है, फिर भी आप गलत मार करके आ सकते हैं, तो समझने की कोशिश की यह, कि आपको कैसे question से आपको, पूछा जा सकते है, question का meaning क्या है, ठीक है, then हमारा next question है, question number 13, when a computer can communicate with each other without any mediator, और bypassing the hub, ठीक है, अगर हमारे तो क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते है, tunneling is, option B, इस question का, का return answer है, computer network में क्या होता है, tunneling एक protocol है, communication protocol, जो हमें, एक network से, दूसरे network में, without any hub से, हमें connect करने की, आपको, जो साव लेते हैं, वो देता है, तो उसको हम लोग कहते है, tunneling phenomenon, ठीक है, then we will have a next question, which is question number 14, इसमें सा, ऐस question, जो transmission है, type of transmission, इसमें से question पूछा जाता है, मैं आपको cover करा दूँगा, ठीक है, communication between walkie-talkie, अभी आपको ये walkie-talkie पूछा किया, आपको television बता सकता है, यहापे, या फिर आपको cell phone बता सकता है, या फिर आप यहापे रेडियो, यह कौन सा type of communication है, जान से देखिए काफी important ह अब walkie-talkie में कौन सा communication रहता है, communication mode रहता है, वो रहता है हमारा half duplex, half duplex हमारा communication mode रहता है, half duplex में मतलब क्या, जो हमारा communication हो रहा है, यहाप आप देख सकते हो, communication हो रहा है half duplex में, that means, this communication is bidirectional, इधर the device can act as a transmitter or receiver, इधर बोला गया है, ध्यान में देखिए कि एधर, एक तो ए transmit कर सकता है, या फिर वो receive कर सकता है, या फिर वो receive कर सकता है, but he cannot act both simultaneously, ठीक है, but आपको यहाप धान में देखना हो का, simplex में कहा है, direction of data सिर्फ single direction है, mainframe सिर्फ computer से हमें सिर्फ monitor कर, that means, type of transmission mode में आपको बता रहा हो, या पे आपको लाइन में समझना जागा, simplest में कहा हता है, communication communication ही हमारा unidirectional में, unidirectional में, that means, सिर्फ हमें one direction ही हमारा data transfer होता है, in one of the two devices can transmit data, and the other can only receive the data, एक device सिर्फ transmit कर सकता है, दूसरा सिर्फ receive कर सकता है, वो फिर से send नहीं कर सकता है, ठीक है, जैसे कि हो गया हमारा radio broadcasting में, जैसे मैं आपको question पूछा है, ता आप यह तो हमाने walkie-talkie आपको radio पूछा सकता है, कि radio is type of simplex, half-duplex, half-duplex, तो ध्यान में रखना हो का radio is type of simplex data transmission mode, ठीक है, वो हमारे एक mode है, आप ऐसा consider कर सकते है, that means, radio कौन से mode में आता है, simplex data transmission mode में आता है, television भी आता है, उसमें और broadcasting भी इसमें आता है, अभी हमें क्या पूछागा है, walkie-talkie, walkie-talk button रहते है, उसे button press करके आप talk करते हो, आगे वाला receive करते है, सुनता है, और उसके बाद में, copy करने के बाद में, that means, वो सुनने के बाद में, उसको फिर से push करके वो button में, आगे वाला receive करते है, that means, bi-directional तो है, लेकिन सिर्फ एक time ही बात हो सकते है, इसी को मारा रहता है, walkie- अब duplex में क्या होता है, duplex में आप देख सकते हो, दोनों भी direction at all time हम लोग communicate कर सकते है, ठीक है, आप देख सकते है, here communication is both direction and both devices can simultaneously, एक ही time पे transmit भी कर सकते है, जैसा कि होता है हमारे telephone communication, जैसे कि इसको cell phone भी मान सकते है, ठीक है, at a time हमें बात कर सकते है, कोई भी आप interrupt भी कर सक सकते है, अभी जो आप ऐसा समझ सकते हो कि simplex में मतलब क्या है, कि अभी हम लोग जो हम आपको session बढ़ा रहा हो, यह हमारा simplex mode of transmission आप सुन सकते हो, आप इसके बाद में receive नहीं कर सकते हो, that means मैं आपको transmit कर रहा हो, और आप सिर्फ receive कर रहा है, इस तरीके से आपको कुछ ची से नेटवर्क के साथ associated रहता है, वो हमारे star network के साथ associated रहता है, तो ring, router, match यह तरीके से गलत options आप है mentioned है, आपको एक तो दो तीन statement में आपको question पूछा जा सकता है, या फिर आपको not वाले questions आपको जो आजकल IPPS का famous pattern है, वो आपको ऐसे question पूछा जा सकते है, तो यह बात है, हमारा wireless fidelity, ठीक है, wireless fidelity, ठीक है, इसका full form है, आपको USB का हो गया, ठीक है, और बाकी सारे जो latest में अभी abbreviation से वो भी आपको दहन में रखना होगा, ठीक है, मैं एक ट्राइ करूँगा कि आपको जो last हमारा session से है, abbreviation जो आपको point wise बताये, इंडेक्स में, उसमें मैं ट्राइ एक हमारा क्या करता है, network जो है, share करता है, hardware, software and data among the authorized user, network के थ्रूई ही तो हम लोग hardware को share करते है, ठीक है, hardware को share करते है, that means उसका जो power, CPU power वो utilize करते है, software को भी हम लोग utilize कर सकते है, ठीक है, एक network है, यहाप पर place है, और यह far place है, हमारा कुछ किलमेटर के दूर, वो भी है, हम इ we will have a next question, which is question number 18, a host computer that wants to communicate with another host computer on the internet, requires which of the following identity to itself, that means question में क्या पता हा गया, कि ऐसा host computer, जो communicate करना चाहता है, another host computer के साथ में, on the internet, requires which of the following identify itself, इस में से उसको क्या requirement रहती है, कि उसको हो identify कर सके, उसका particular name रह सके, तो वो रहता है, हमारा internet protocol address, guys, IP address, कोई भी व्वक्ति को, अगर हमें trace करना रहता है, तो सबसे पहले था हम लोग क्या देखते है, उसका IP address, so that उसका unique identity है, हर एक चीज को, हर एक cell phone devices को, laptop हो गया, या फिर आपका cell, आपका monitor हो गया, ठीक है, I mean, not a monitor, आपका जो computer हो गया, desktop computer, वो एक particular IP address से assign रहता है, और उस IP address के द्वारा ही आपका identification, location पता कर स Computers which offer information are called dash, and those who seek the information are called, ऐसा question पूछा जा सकते है, मैंने अपको, अलड़ी मैंने cover कर रहा है, but आपको फ्रेम अप चेंज करके मैंने आपको बताया, computer जो information provide करते है, उसको हम लोग सवव करते है, और जो हम लोग require, जिसको seek करते है, जो उसको पूछता है, जिससे हम लोग ले जो हमारा message है, उसको scramble किया जाता है, that means, उसको change किया जाता है, अगर आपनी यहां पर लिखा, hello, ठीक है, अगर आपको, इसको अगर आपको encryption करना है, ठीक है, that means, उसी process को हम लोग के थे, encrypt, तो आपको कोछ इस तरीके star, add, direct, या फिर something, कोई भी A, C, E, 1, 2, 3, इस तरीके आपको code में कनोट किया, that means, इसे secretly transmit हो सके, तो यह है, हमारा encryption इसको हम लोग कहता है, तो यह थे गाइस, कुछ 20 questions on computer network, और topology, मैं आपको आशा करता है, कि अपनी हमारा previous session, computer topology के देखे होंगे, अगर आपनी e-book चाहिए होगा, तो आप काफी nominal amount में सुझा के purchase कर सकते, so that आ मैंने motherboards related क्या किया गई, आपको बता तो motherboards related कुछ और add-on किये है, जो हमने session में provide नहीं किये, हाला कि हम लोग उस session को add तो नहीं कर सकते है, उस marathon के अंदर बटन मैंने, जो e-book मैंने आपको provide के है, उसके अंदर motherboards वाला topic है, आचकर जहापे graphics का और सारी चीज़े, जहापे question पुछा थे, वो भी मैंने आपको topic वापे additionally include किया है, दो-तिंग pages का, तो वो भी आप वहापे जाके पढ़ सकते हो, कोई भी दिक्कात आती तो हमें comment box के मादम से जल्दी comment करके बताएगा, next session के लिए मैं आपको question छोड़ के जा रहा हूँ, question कहा है, why max stands for, why max का full form हमें question correct answer comment box के मादम से आपको बताना होगा, अशा करतो हो, आपको आशका session समझ में आगा, इस session का आपको दूस्क्राइब करेगा, हमारे channel coachify को याप आप click करके subscribe कर सकते हो, अब telegram से channel से जरूर जोड़ीएगा, so that मैं आप आपको interactive discussion वापी कराते रहे तो, application के link आपको description box में और ब